आपके पास oneplus 12 है, 12R है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप किड मोड की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं किड मोड यहाँ पे आपका स्टार्ट नहीं हो रहा है, unable to enter kid mode. यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रही है आपकी सिस्टम सिक्योरिटी की, ऐप पिनिंग की। तो इसको फिक्स करने के लिए आप यहाँ पे बैक कर लेंगे और यहाँ पे जाएंगे आप सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का, क्लिक कर लेंगे। मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पे आपको जाना है, स्क्रॉल कर लेना है। ऐप पिनिंग के ऑप्शन को यहाँ से बंद कर देंगे, बैक कर लेंगे। अब बैक करने के बाद यहाँ पे आपको स्पेशल फीचर पे क्लिक करना है, किड मोड का यूज़ करना है, गेट स्टार्ट। तो यहाँ पे आप एप्लीकेशन चूज़ कर सकते हैं, कौन-कौन सी एप्लीकेशन को आप परमिशन देना चाहते हैं, मतलब बच्चे को कि ये यूज़ कर सकता है। तो जस्ट एग्जांपल 2-3 एप्लीकेशन मैंने यूज़ कर ली है। नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। टाइम लिमिट लगा सकते हैं कि कितने मिनट का टाइम उसको यूज़ करने के लिए देना चाहते हैं, जैसे 30 मिनट आपका या 45 मिनट या 1 घंटा, तो 1 घंटा कर देंगे। कस्टम भी कर सकते हैं, जस्ट 2-3 घंटे। नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। एम्बिएंट रिमाइंडर और आई प्रोटेक्शन ऑन रखेंगे, ओके कर लेंगे, अलाउ कर देंगे। तो ये एक सेफ़ जगह है आपके बच्चे को आपके फ़ोन देने, फ़ोन को देने के लिए, यूज़ करने के लिए, पढ़ाई के लिए। तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन वो जितना मर्जी यूज़ कर सकता है, लेकिन बैक करके आपके होम स्क्रीन पे नहीं जा सकता, ठीक है। इसी एप्लीकेशन में ये बैक कर, कर सकता है और इसी स्क्रीन पे वो वापस आ जाएगा, यानी कि उसको लगेगा कि इतना ही फ़ोन होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता। अब 3 डॉट पे जाके पेरेंटल कंट्रोल पे अगर आप क्लिक करते हैं और लॉक एंटर करते हैं ना अपना, तो यहाँ से आप इंटरनेट मैनेज कर सकते हैं। जैसे मोबाइल का इंटरनेट बंद करना है या फिर वाईफाई बंद करना है, चालू करना है, तो वो आप देख लेंगे। इसके बाद यहाँ पे एडेड ऐप्स आ जाते हैं, जो एप्लीकेशन हमने एडिट किया है वो दिख जाएंगे। आप चाहो तो कोई एप्लीकेशन बंद करना चाहते हो तो बंद कर लेंगे, दूसरा एप्लीकेशन देना चाहते हो तो आप ऑन कर लेंगे। ये हो गया ऐप मैनेजमेंट। टाइम लिमिट मैं आपको बता ही चुकी हूँ और आई प्रोटेक्शन मैंने आपको बता ही दिया है। इसके बाद इसका शॉर्टकट होम स्क्रीन पे क्रिएट कर सकते हैं। ये क्रिएट हो गया। अब यहाँ पे बैक करना है तो आप फिर से 3 डॉट पे जाके एग्जिट पे क्लिक कर लेंगे, लॉग एंटर करेंगे तो आप अपनी मेन स्क्रीन पे वापस आ जाएंगे। अब किड मोड का शॉर्टकट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिर से अगर बच्चे को तुरंत फ़ोन पकड़ाना है तो इसको क्लिक किया और दे दिया फ़ोन, ठीक है। अब वो बैक नहीं कर सकता, इसको ही यूज़ कर सकता है। तो इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।